दोस्तों ऐसा वो अपने पैरों के कारण करवाती है उनके पैरों में किसी कार के टायर से भी ज़्यादा ग्रिप होती है उन्हें बस अपना बैलेंस बनाना होता है वाकी सब आसानी से हो जाता है नमबर चार्ड डॉल्फिन और वेल दोस्तों क्या आप अपनी एक आँख खूल के सो सकते हैं आप भी कहेंगे मैं मजाग कर रहा हूँ ऐसा आप कोई ने गर सकता लेकिन अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप हो गलत हैं डॉल्फिन और वेल ऐसे ग्रियेचर हैं जो अपनी आँखे खूल कर सोते हैं इसलिए करती हैं ताक कि वो अपनी एनर्जी को दुबारा प्राफ्ट कर सकते हैं और आराम भी कर लें दोस्तों होता यह है कि जब उनकी आँखे खूली रहती है तुमका दिमाग भी एक्टिव रहता है दोस्तों आर्चर का मतलब समस्ते हैं आप आर्चर का मतलब होता है निशाना लगाना और हमारी लिस्ट का अगला केंडिडेट भी निशान ची है आर्चर फेश गहरे पानी में पाए जाती है और इसका निशाना कभी नहीं चूकता समुदर की सदय से 10,000 फेट नीचे रहने वाली ब्लैक स्वोलर समुदर की गहराई में और जन्तूं का बड़ा खत्रा है इसके पीछे कारण है इसका पेट और इसकी इस लिस्ट में फीचर होने का कारण भी इसका पेट ही है दोस्तों ये फेश अपने वजन से 10 गुना ज़ादा वजन का फूड खा सकती है इसका पेट इतना स्ट्रेचबल है कि ये कितना भी खाय उसे फर्ग नहीं पड़ता लेकिन कई बार खाना ना पचने के कारण गैस बन जाती है और ये मचलियां फट भी जाती है लिखने इसका पेट किसी जादू से गम नहीं है तो दूस्तों हमारी लिस्ट में पहले नंबर पर है जेरियाट्रिक शार्क जेरियाट्रिक शार्क एक ऐसी फिश है जो 500 सालों से ज़्यादा जिन्दा रह सकती है साइंटिस्ट के रिसर्च के बाद ये पाया गया कि ये अपने बॉड़ी पार्ट्स का बहुत कम इस्तेमाल करती है इसलिए इतना ज्यादा जी पाती है इनका दिल 12 सेकंड में एक बार धड़कता है ये फिश नेचर में बहुत ज्यादा आलसी पाय जाती है लेकिन जो भी हो, इसका ये जिन्दा रहना किसी को भी हरान कर सकता है आपको क्या लगता है, क्या हो सबसे बटन पर क्लिक कर दीजिए अगर आप ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को चेक आउट करें और सबस्क्राइब करना ना भूलेगा